किसान भाइयों के आंदोलन के बाद लगातार सोयाबीन की कीमतों में तेजी जारी। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का Aaj ka Bazar Bhav यूट्यूब चैनल पर। किसान भाइयों, चलिए जान लेते हैं 2 सितंबर 2024 दिन सोमवार से लेकर 7 सितंबर 2024 तक आने वाले 5 से 6 दिनों के भीतर सोयाबीन के दामों में तेजी आएगी या फिर मंदी आएगी। साथ ही इस वीडियो में आप ये भी देखेंगे आखिरी कारोबारी दिवस सोयाबीन की कितनी आवक थी, सोयाबीन का क्या भाव था। लेकिन उससे पहले रोजाना सोयाबीन के ताजा भाव व तेजी मंदी रिपोर्ट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, क्योंकि किसान भाइयों जब आप वीडियो शेयर करते हैं उससे हमें बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है और आप सभी की बात सरकार तक पहुंचती है। जैसा कि किसान भाइयों आपने देखा है पिछले कुछ दिनों से सोयाबीन के दाम एमएसपी भाव से नीचे जा चुके थे, लेकिन आपको बता दें आखिरी सप्ताह जो सोयाबीन की मंडी चली है उसमें सुधार देखने को मिला है और ये सुधार इस कारण आया है कि लगातार किसान भाई 1 सितंबर से आंदोलन की बात कर रहे थे और किसान भाइयों ने एमपी के हर गांव में आंदोलन शुरू कर दिया है। वहीं आपको बता दें इस बीच लगातार सोयाबीन में तेजी जारी है और इतना ही नहीं, अब तो सरकार के कृषि मंत्री भी इस बीच बात करने लगे हैं कि जल्द ही ऑयल में इम्पोर्ट ड्यूटी बढ़ाई जाए जिससे सोयाबीन व अन्य फसलों में तेजी आए। ऐसे में देखा जाए तो आखिरी कारोबारी दिवस जो मंडी चली है उसमें ऊपर बढ़िया माल सैतालीस सौ पचास रुपए तक बिका है, क्योंकि बढ़िया माल छियालीस सौ पचास रुपए से सैतालीस सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल, मीडियम माल पैंतालीस सौ पचहत्तर से छियालीस सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल, यूरेज माल चौवालीस सौ रुपए से पैंतालीस सौ रुपए प्रति क्विंटल, हल्का माल बयालीस सौ से चौवालीस सौ रुपए प्रति क्विंटल बिका है। बात करें आवकों की तो आखिरी कारोबारी मंडी जो है आवके साढ़े चार हजार बोरी की रही और बाजार लगातार तीसरे दिन पचहत्तर रुपए तेज रहा। साथ ही किसान भाइयों आपको बता दें जिस प्रकार से आंदोलन चल रहा है इस सप्ताह भी सोयाबीन के दामों में तेजी बनी रही।